Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ आएँ। डियर, आज का टॉपिक जो है इस बात के ऊपर है कि असली चेहरे नजर आएँगे उन लोगों के जो आपके इर्द गिर्द घूम रहे हैं, या ये थर्ड पार्टी हो सकती है, या ये फ्रेंड्स हो सकते हैं, या आपके अपने हो सकते हैं। तो जानने की कोशिश करें कि कौन है जो असली चेहरा नहीं दिखा रहा है, आपका वेल विशर बन रहा है, आपके लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, आपकी तरक्की से उसको हो रही है प्रॉब्लम। और अगर ये थर्ड पार्टी है तो ये थर्ड पार्टी आखिरकार ऐसा क्यों कर रही है, क्यों आपको इतना भ्रमित कर रही है, क्यों आपकी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, क्या वजह है इस थर्ड पार्टी की जो अपने चेहरे पर चेहरा लगाकर घूम रही है। इसका असली चेहरा कब आपके पार्टनर के सामने आएगा, इसका असली चेहरा कब दुनिया के सामने आएगा और जो इसकी असली रियलिटी है नज़रों के सामने आ जाए। बस ये आप चाहते हैं तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कि इस थर्ड पार्टी का या जो ये जो चेहरे पे चेहरा लगाकर घूम रहे हैं जो लोग, उनका रियलिटी कब सामने आएगा, कब इनकी बातें पता चलेगी, कब बाहर आएगी कि ये कितना शुगर कोटिंग करते हैं, है ना। कुछ लोग हैं आपके लाइफ में जो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा शुगर कोटिंग करने की उनकी आदत है, किसी तरह का प्रपोजल देंगे बहुत ही बहुत ही ज़्यादा। मैंने कहा ना कि इमोशनल तरीके से आपके जीवन में कुछ लोग इन्वॉल्व हैं जो आपके ही, अ, साथ में रहकर बाउंड्रीज बना रहे हैं, ऐसी बाउंड्रीज कि आप सक्सेस को पा नहीं सकें, ऐसी बाउंड्रीज की जिसमें आपकी बढ़ती हुई सक्सेस, आती हुई तरक्की उनसे देखी नहीं जा रही है। ये चीज़ मुझे दिख रही है कि कोई बराबर आपके जीवन में आ रहे बैलेंस को, खुशियों को प्लान कर रहा है, कैसे उनको खराब करना है, कैसे उनको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करनी है, तो उसके बारे में जगल कर रहा है कोई। तो यहाँ पर मुझे क्लियर दिख रहा है कि किसी ने तलवार, अ, तान के रखी है कि जब जब आप आगे बढ़ोगे तो वो आपके जीवन में टावर मोमेंट लेके आएगा। तो वो चाहता है कि आपके जीवन में टावर मोमेंट आए, आपको हराने की उसकी एक कोशिश मुझे दिखाई दे रही है। आपसे बातचीत अच्छा करता होगा, आपसे बोलता अच्छा होगा, आपके साथ में उसके रिश्ते भी अच्छे होंगे, लेकिन उसका मकसद आपको हटाना है, आपको हरा कर, आपको अपनी लाइफ में इतने सारे ऑप्शनों में फंसा कर वो भागना चाहती है या चाहता है। आप जो एफर्ट्स लगा रहे हो, आप जो बिजनेस कर रहे हो, आप जो इतनी मेहनत कर रहे हो, वो अपनी तलवार के आगे आपको झुकाना चाहता है। तो कोई है इंसान जो आपकी लाइफ में हो रही सक्सेस, आपकी लाइफ में आ रही तरक्की को देखकर परेशान हो रहा है, इंतजार करता रहता है। और डियर कई बार उसने आपके जीवन पर नेगेटिव एनर्जीज जो है वो बहुत ही दिखाई है। एक तरह से नेगेटिव एनर्जीज में यहाँ पर मुझे वो डार्क एनर्जीज, ब्लैक एनर्जीज नहीं दिख रही है, वो ऐसी एनर्जीज दिख रही है जिसे हम कहेंगे कि क्या बोलते हैं, किसी पर ऐसा दबाव बना लेना, किसी पर ऐसा दबदबा बना लेना, तो वो वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। रियल में अगर हम बात करें तो इस इंसान की असली रियलिटी जो है वो अभी तक आपसे छुपी हुई है। आपको नहीं पता कि इंसान जो है किस एनर्जी में है। आप तो ये भी नहीं जानते कि इंसान वाकई में अच्छी एनर्जी में है भी या नहीं है। कुछ लोगों को तो ये पता ही नहीं कि ये इंसान जो आपके इर्द गिर्द है, जो चेहरे पर चेहरा लगाकर कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में मचा रहा है शोर, और आपको भनक भी नहीं है कि ये इंसान है कौन। तो यहाँ पर ये इंसान का पर्दाफाश होने वाला है। मुझे ये दिख रहा है कि ये इंसान जो है अपने चेहरे पर एक चेहरा लगाकर घूम रहा है, उसका चेहरा हटेगा ना तो सारी दुनिया के सामने ये सच्चाई आ जाएगी कि ये इंसान इतना टॉक्सिक है, इतना ज़्यादा नकली चेहरा लगाकर घूम रहा था कि ये कभी किसी का हेल्प नहीं कर सकता है, ये कभी किसी की मदद नहीं कर सकता है। हमेशा इसने अपनी तलवार की नोक पर लोगों को झुकाने की कोशिश करी है, अपनी अथॉरिटी के बल पर लोगों को यूज़ करने की कोशिश करी है। तो कुछ लोग हैं आपके इर्द गिर्द ऐसे जो आपको परेशान कर रहे हैं, या फिर ये थर्ड पार्टी हो सकती है जो इतनी टॉक्सिक है, इतना ज़्यादा नेगेटिव चीज़ों को कर रही है, या फिर ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को मजबूर कर दे रही है, आपको मजबूर कर दे रही है घुटने टेकने को। आप इनके आगे घुटने टेक दो। आपके पार्टनर जो है यहाँ पर सरेंडर नहीं कर रहे हैं, आपके पार्टनर जो हैं इस थर्ड पार्टी के कंट्रोल से बाहर भी निकल रहे हैं और इसकी तलवार के आगे वो अभी कुछ देख भी नहीं रहे हैं। आपके पार्टनर यहाँ पर एफर्ट्स लगा रहे हैं, अपने चीज़ों को लेकर सोच रहे हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप यहाँ पर अपने बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं, आप यहाँ पर अपने कैरियर को ग्रो कर रहे हैं, आप दोनों ही कपल, तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये इंसान जो थर्ड पार्टी है वो बहुत बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज में है। ये इंसान को देख आपको लगेगा कि ये इंसान वाकई में मेरे लिए नेगेटिव सोचता है, ये इंसान वाकई में मेरे लिए बहुत ही गलत भावना रखता है, ऐसा ख्याल आपको आ सकता है जब आप इसको मिलेंगे या इसे देखेंगे। देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान है ना, आपको अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, कोई अच्छी सक्सेस मिल रही है, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। तो ये क्या करेगा या करेगी कि उस समय क्या आपके जीवन में आ, देखो पहले क्या था कि आपके जीवन में एक टावर मोमेंट आया था, आपके जीवन में सब चीज़ें बुरी हो रही थी, है ना, कोई ऑप्शन नहीं था चीज़ों के सही होने का, बहुत हैंग्ड सिचुएशन थी, बहुत ही ख़राब सिचुएशन थी। लेकिन ये जो लोग हैं वो नहीं चाहते थे कि आप कुछ करो, आप तरक्की करो। तो इन लोगों ने क्या करा है कि बहुत ही बुरी चाल चल के, बहुत ही बुरी तरीके से यहाँ पर चाल चल के आपको परेशान किया, आपकी लाइफ में बहुत स्ट्रगल लाने की कोशिश करी है। मीठा बहुत बोलते हैं डियर, बहुत स्वीटनेस दिखाने की इनकी आदत है, ठीक है। आपकी जो कमजोरी है उसको ये लोग ताकत बना देते हैं और तरह तरह की बातें बोलते हैं, मोटिवेट करते हैं आपको, ताकि आपके आंखों में धूल झोंकी जा सके आपको, है ना। इसलिए ये मोटिवेट करना, पंप करना, ये आदत होती है इन लोगों की कि आपको भड़काया जा सके। जो आपको ये बोल आ, बोले हैं ना कि आप जीत जाओगे, आप विक्ट्री हासिल कर लोगे, तो इन लोगों की साजिश मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपकी कमजोरी आपको नहीं बताते होंगे, आप अगर कुछ गलत भी कर रहे हैं तो ये आपको नहीं टोकते होंगे। असली दोस्त, असली पार्टनर वो होता है जो कहीं ना कहीं गलत चीज़ों को भी बताता है। अगर हम गाइड नहीं कर रहे हैं, सही चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें मैं आपको बोल दूँ कि ये ये होगा, तो भाई जो कार्ड्स में सच्चाई है वो कहाँ से पता चलेगी। शुगर कोटिंग तो सबको पसंद आती है, पर कड़वाहट सुनने की जिसमें ताकत हो ना, तभी वो बात बनती है कि सच्चाई क्या है। आपको भी पता है कि शुगर कोटिंग वोटिंग कुछ नहीं होता है। आपको मैं बोल दूंगी कि आपका पार्टनर जो है आपके लिए बहुत कुछ कर देगा, आपके लिए बहुत कुछ सोच रहा है, आ जाएगा क्या, आ गया क्या, नहीं आया ना, या आ गई क्या, नहीं आई ना, भग गई, चली गई पार्टनर के साथ में, किसी थर्ड पर्सन के साथ में, नहीं लौट के आई। बहुत सारे लोगों को ये पता है कि झूठ जो होता है वो झूठ ही होता है। अगर कोई यहाँ पर ये बोल दे कि यार आ, खुश करने के लिए नहीं नहीं सब कुछ पॉजिटिव है, ऐसा नहीं होता है। जो सत्य है उससे पहचानो, सत्य से देखो कि अगर ऐसा नहीं होता तो आपकी पार्टनर ऐसा करती ही क्यों, किसी और के साथ में रिलेशन में चली गई है, चाहे वो डेविलिश एनर्जी में थी या कोई डेविल एनर्जी उसके ऊपर इफेक्ट कर रही थी या किसी के इन्फ्लुएंस में थी, पर चली तो गई है ना, यही हकीकत है। ये नहीं कि वो गई है और आ जाएगी। कहाँ से आ जाएगी जब उसने आपको छोड़ दिया, आपका जेवर, पानी, इस घर, परिवार सब कुछ लूट के जा चुकी है, तो वो कहाँ से आपके जीवन में इंटर हो जाएगी। कुछ लोग बहुत धोखेबाज होते हैं। उसी तरह से यहाँ पर जो ये थर्ड पार्टी है ना, वो बहुत धोखेबाज है। ये इंसान के रूप में भेड़िया है। सच में ये थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा मीठा बन के आपके रियल लाइफ को डस रही थी, ये मुझे दिख रहा है। आपकी कमजोरी जो रहती है, आपके पार्टनर की जो कमजोरियाँ हैं, उसको बड़ा चढ़ा कर बताना इसकी बहुत गंदी आदत है, ताकि आपके पार्टनर चने के झाड़ पर चढ़ जाएँ। देखिए, ये जो लोग हैं ना, ये लोग एक ऐसा मुखौटा लगाकर बैठे हैं, ऐसे कहीं ना कहीं चेहरे पर चेहरा लगा के बैठे हैं कि ये आपको बर्बाद करना चाहते हैं, ये आपकी बर्बादी का तमाशा देखना चाहते हैं। जब आप बर्बाद हो जाएंगे, जब आप तबाह हो जाएंगे तो आपकी ज़िंदगी जो ब्लैंक हो जाएगी ना, तब इनको कहीं ना कहीं सुकून मिलेगा। आपने इनको दर्द दिया है, पर ऐसी सिचुएशन आएगी डियर जहां आपको फ़ायदा होने वाला है। तो फ़ायदा तो मैं देख ही रही हूँ कि आपके लाइफ में फ़ायदा ही फ़ायदा आने वाला है। और डियर यहाँ पर मैं आपको टाइम बताऊँ तो तीन महीने चार महीने आप मान लीजिए आपका जीवन लक्की पीरियड्स में जाने वाला है। ऐसे लक्की टाइम आपके जीवन में आने वाला है कि ये टावर मोमेंट जो था इससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। जो भी आपका पास्ट रहा है उस टावर मोमेंट से अब आप बाहर निकल आओगे, उस टावर मोमेंट से अब आप बाहर आकर इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी को पालोगे, इतना ज़्यादा बैलेंस आप अपने लाइफ में बना लोगे कि सक्सेस आपको मिलने वाली है। जितनी बाउंड्रीज किसी ने खड़ी करनी है करने दो, जितना आपके बारे में गलत बोलना है करने दो, कुछ नहीं होने वाला। आपके जीवन में चीज़ें सही होगी। ये मुखौटा लगाकर जो लोग घूम रहे हैं ना, ये नकली चेहरा लगाना, ये चेहरे पर चेहरा लगाना, इनकी असलियत सबके सामने आएगी, दुनिया के सामने, समाज के सामने, सबके सामने इनकी असलियत आने वाली है। ये आपका भला नहीं चाहते हैं, ये आपके वेल विशर जरूर बनते हैं, पर हकीकत यह है कि ये आपका भला नहीं चाहते हैं। ये आप है ना इनके बिहेवियर को अब पहचानने लगे हो, जानने लगे हो, आपको भी समझ आ रहा है कि यार इसके बिहेवियर से कि ये तो जो है ना ये इतने अच्छे नहीं है। देखो आपको क्यों भड़का रही है ये थर्ड पार्टी, क्योंकि इसका मकसद ये है कि आप गलत डायरेक्शन में जाओ, आप गलत चीज़ों को कर लो, आप बहकावे में आकर जो मुझे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं है ना, एक तरह से नहीं होता कि आपके जीवन में अच्छा हो रहा है, आपके जीवन में अपॉर्चुनिटी आ रही है, सब कुछ हो रहा है, मुझे दिख रहा है बैलेंस हो रही है चीज़ें, बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, बहुत सारे आपके पास में अपॉर्चुनिटी के रास्ते खुल रहे हैं, ग्रोथ आपकी बढ़ रही है। तो कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, कुछ लोगों को डस रहा है कोई सांप, है ना। तो मुझे ऐसा दिख रहा है कि चेहरे पर चेहरा लगा कर बैठ रहे हैं कुछ लोग और बहुत ज़्यादा बेईमानियाँ यहाँ पर निकल के आ रही है। इस थर्ड पार्टी की एक ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है कि ये आपको सिर्फ भड़काती रहती है। आपको लगेगा आपने कितनी मेहनत करी थी, आपको ये भी लगेगा कि आपने कितने एफर्ट्स लगाए थे, लेकिन ये जो आपके जीवन में है इंसान, चाहे मेल हो या फीमेल हो, इसने कभी हमारे प्यार को नहीं समझा, इसने कभी भी हमारी चीज़ों को नहीं समझा। वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। ये लोगों को क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या नुकसान नुक्स नज़र आ रहा है, ये भी मुझे दिख रहा है कि जो लोग हैं वो यही सोचते हैं कि क्या नुक्स नज़र आ रहा है उनको।
देखिए, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये थर्ड पार्टी की बातों में आपको नहीं आना है, ये आपको सिर्फ मिसगाइड कर रही है, भड़का रही है। असलियत इस इंसान की आपके सामने आ रही है, बहुत जल्द आ जाएगी आपके परिवार वालों के सामने, आपके फैमिली वालों के सामने, सबके सामने इसकी असलियत आने वाली है। इसकी आंखें आपके पैसों पर है डियर, आपकी प्रॉपर्टी, बिजनेस कोई जो है वो कहीं ना कहीं हड़पना चाहता है, वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। देखिए, कुछ लोग हैं जो आपके अबेंडेंस से जलते हैं, कुछ लोग हैं जो आपकी खुशबू से जलते हैं, कुछ लोग हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि देखो ये जो कुछ लोग हैं ना, ये आपको डाउन करना चाहते हैं, इनका मन है ना ऐसा दिख रहा है कि नीचा दिखाना चाहते हैं, नीचा दिखाने की कोशिश में लगे हुए हैं। ये लोग आपके सामने एक्सपोज हो जाएंगे बहुत जल्द। इनका मैं देख रही हूँ कि बुरे दिन शुरू होने वाले हैं। और डियर, इनको शक ना होने दें कि आपको सच पता है। मैं आपसे बार-बार विनती करूंगी कि आप ऐसा दिखाएं कि आपको कुछ भी पता नहीं है इन लोगों के बारे में कि ये लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं। बहुत ज़्यादा शातिर माइंडेड है ये लोग और डियर बहुत ज़्यादा चालाक मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो ये थर्ड पार्टी जो है बड़ा भारी प्लान बुन रही है और डियर इसका असली रियलिटी जो है वो नज़र आएगी, लोगों को सामने नज़र आएगी कि आखिरकार ये चाहती क्या है। मुझे ये दिख रहा है कि ये जो है आपके जीवन में कोई रिश्ता जुड़ रहा है, आपके जीवन में कुछ अच्छा हो रहा है, तो इसको हो रही है प्रॉब्लम, तो ये बात नहीं करने दे रही है, ये खुद बात करने की सोच रही है कि एक बार मुझे बात करने को मिल जाए तो ये बात करके आग लगा देगी, है ना। और ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है कि मूव ऑन होना ही है, मूव ऑन होना ही है। ऑप्शन यहाँ पर बहुत सारे हैं। जगलिंग कर रहा है डियर, ये चेहरे पे चेहरा लगाने वाला बहुत सारी प्लानिंग कर रहा है, बहुत सारा षड्यंत्र रच रहा है, किसी तरह का टावर मोमेंट आपकी ज़िंदगी में देना चाहता है, आपका ट्रस्ट, आपका बिलीफ सिस्टम कमज़ोर करना चाहता है, अपने बेकार प्रपोजल के ज़रिए, गंदे प्रपोजल के ज़रिए, यानी एक्शन यहाँ पर आपके पार्टनर दिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए आपको बर्बाद करने की इसने कसम खा रखी है। ये जो जो भी है ना, ये दुश्मन आपकी या फिर ये आपके शत्रु हैं या थर्ड पार्टी शत्रु है, ये आपको बर्बाद करने की कसम खाकर बैठे हुए हैं। ओके डियर, तो वीडियो में हमने देखा कि असली चेहरा इनका सबके सामने इसकी रियलिटी आएगी, नज़र आएगा और देखिएगा कि इस इंसान ने जो आपके साथ में किया है वो सबको पता चल जाएगा। तो जो भी इसकी रियलिटी है जल्द से जल्द यूनिवर्स करे, डिवाइन करे कि सबके सामने आ जाए और आपको न्याय मिल जाए कि आपके साथ में बहुत गलत करा है। कुछ लोग तो मुझे ऐसा लग रहा है कि फूल की एनर्जी में थे, बिल्कुल मौज मस्ती ये सब, लेकिन कुछ लोगों की वजह से चीज़ें खराब हुई है। आपके जीवन में मैं एक सनलाइट आती हुई देख रही हूँ, प्रकाश आते हुए देख रही हूँ, आपका जीवन जो है खुशियों से भरने वाला है। ठीक है डियर, तो ये है कि क्या सोचते हैं चेहरे पे चेहरा लगाने वाले, आखिरकार उनकी सच्चाई क्या है और क्या है असली सच जो वो बता नहीं रहे हैं। ठीक है, चाहते तो बहुत कुछ है कि आपके जीवन में टावर मोमेंट आ जाए, लोग आपसे बेकार बात करें और स्ट्रगल है ना, स्ट्रगल तो बहुत आएगा डियर। देखिए ये जो आपके वेल विशर बनने की जो कोशिश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके ऊपर नज़र रखते हैं कि आप किसी से प्रपोजल तो नहीं ले रहे हैं, आप अपने लाइफ में थर्ड पार्टी को तो थर्ड पार्टी को छोड़कर तो नहीं जा रहे हो, आप अपने पाटनर को याद कर रहे हो। तो बहुत सारी चीज़ों को मैं यहाँ पर देख रही हूँ। और इमोशनल तरीके से ये जो थर्ड पार्टी है ये आपके पार्टनर को फंसा सकती है, एक इमोशनल ऑफर ये दे सकती है। चैरियट की एनर्जी है, बहुत ही स्ट्रांगली आपके पार्टनर जो हैं चीज़ों को करेंगे, क्योंकि अभी तक उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बेवकूफ़ियों में करी है। अब इनका ईगो हर्ट हो रहा है, इन्हें समझ आएगा कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं चीज़ें खराब है, है ना। तो इसका चेहरा नज़र आ जाएगा, जब इनको चेहरा नज़र आएगा तो इनको समझ आ जाएगा कि ये जो है ये थर्ड पार्टी किसी लायक नहीं है, किसी किसी भी लायक नहीं है। ओके, तो डियर ये है थर्ड पार्टी का भी हाल। और ये वेलविशर नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा चालाक है, बहुत ही ज़्यादा रूड बोल रहे हैं, तो ये कुछ गड़बड़ लग रहा है। ओके, तो डियर वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।